बहिया, एक बात समझ में नहीं आए, मुझे कि आप इतना अच्छा पढ़ाते हो, तो आप डॉक्टर क्यों नहीं बने? आप तो बहुत अच्छे पढ़ाते हो, ओके, चलो, वैश्नवीर ने कहा कि मैं डॉक्टर क्यों नहीं बना, देखो, अरे यार मैंने स्टार्टी नहीं किया था टाइम चलो छोड़ो मैंने टाइम स्टार्ट ही नहीं किया था मैं डॉक्टर क्यों नहीं बना सच बताओ बच्चो आई रेली विश्ट टू बिकम दॉक्टर ठेक है जब मैं छोटा था है ना तो मुझसे जब कोई पूछा करते थे कि जीवन में आगे चल कर क्या बनना है तो मैं सब को बोलता था कि यार मुझे डॉक्टर ही बनना है बट फिर जिन्दगी ने कुछ ऐसे मोड लिए मेरे लाइफ में कुछ ऐसे सिचुएशन हुई जिसकी वज़स से मतलब I really took some hard decisions और फिर मैं मतलब to become the self independent person I came to indoor है ना अपने घर से में यहां आ गया फिर यहां अकेला रहने लगा तो फिर कोई guidance नहीं lack of guidance in all fair सरकारी school की पढ़ाई सरकारी school में कभी कोई पढ़ाने आ भी रहा है कभी कोई नहीं भी पढ़ाने आ रहा है कभी जाना है तो कभी नहीं भी जाना है वेसी situation में अपनी पढ़ाई हुई so ninth standard में ऐसे number की भई क्या ही बोलो है ना 57 percentage मेरे total बने थे जिसमें mathematics में 33 marks और social science में 33 marks थे तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि एक number भी इदर उदर होता तो 80 बच्चों की बेच में से 19 students जो है उसमें पास हुए थे बच्चों है ना मतलब मेरे उसमें section में से 19 बच्चों की बात कर रहा हूँ total तो थोड़े जादा थे तो 19 बच्चे मेरे section से पास हुए थे और 19 बच्चों में जो है मेरा नाम लकीली था नहीं होता ठीक है अगर social science और mathematics ने साथ नहीं दिया होता जितना उन्होंने दिया है ना उपकार ही किया मुझे पर 9 में social science और mathematics ने कि चलो 23-23 आ जाते तुम्हें ठीक है तो मैं जैसे तैसे पास हो गया बच्चों फिर जब 10th standard आया तो 9th standard में जब मैं था तो हमारे school में rule था कि जो कोई topper होता है ना उस topper को सम्मानित किया जाता ह स्टेज पर बुलाकर उसको फूलों का दस्ताना दिया जाता है फूलों का जो है उसको बुके दिया जाता है बच्चोर उसे 500 रुपे का इनाम मिलता है 500 रुपीज मैंने उस दिन डिसाइड किया कि यार ये 500 रुपे मुझे अगली बार चाहिए चाहिए कुछ भी हो जाया मैंने बहुत ज़ादा मैनत करी फिर 10th standard में बहुत ज़ादा मतलब जो चीछ समझ में आती समझ नी जो ना समझ में तो रटली कोई बात नी ठीक है लेकिन बहुत मैनत करी luckily मैं district topper हो पाया ठीक है तो 10th standard क्रास करने के बाद में जब 11th में मैंने लोगों से कहा कि मुझे doctor बना है तो लोगों ने मुझे बताया कि doctor बनने के लिए बायो पढ़नी पड़ती है और doctor बनने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए होता है मतलब जिस situation से तुम गुजरे हो situation से मैं भी गुजराओं मुझे लोगों ने literally कहा कि उसमें इतना सारा पैसा चाहिए और तू तू खुद कमा कर खुद अपना पेट पालता है दो वक्त के खाने के लिए तू दिन भर काम करता है उसके बाद अपनी पढ़ाई करता है तू कैसे doctor बन पाएगा तो वही lack of guidance था तो फिर नहीं बन पाएगा तो फिर प्रिंसिपल सर से पुझा तो नहीं न का यार तेरे number बहुत अच्छे तू mathematics ले ले mathematics ले ली क्यों ले ली आगे चलकर क्या बनना है क्या करना है कुछ नहीं पता था बच्चे ठीक है वेन आइ गो टो माई college जब मैं वहाँ पर मैंने जब BSC में admission लिया तब मुझे बहुत सारी streams और engineering उन सब बातों के बारे में पता चला तो हम तो उस दर्द के मारे हैं है ना जिस दर्द का कोई ठिकाना नहीं हम तो उस हतियार के मारे हैं जिस हतियार का कोई ठिकाना नहीं देना था साथ जिने हमारा उनका कोई ठिकाना नहीं और दो जाला नहीं झाल झाल